तो दोस्तों, इसमें कोई दो मत नहीं है कि अब भारत इतना ज़्यादा पावरफुल होते जा रहा है कि भारत अगर छींक भी ले लेता है तो pakistan को इससे डर सताने लगता है और भारत की छींक को काउंटर करने के लिए वो व्यवस्थाएं करना शुरू कर देता है। कल की वीडियो में हम लोगों ने जाना कि POK के हाथ से निकलने का अब इन्हें डर साफ दिखाई दे रहा है और इसके प्रतिफल के रूप में हमें देखने के लिए ये मिला कि अब चाइनीज सेना अपने इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड कर रही है POK में, अपने हथियार वगैरह डिप्लॉय कर रही है, इवन बंकर्स वगैरह भी बनाए जा रहे हैं जहां पर चाइनीज सेना भी उपस्थित रहेगी। ये मैंने आपको कल ही वीडियो बनाकर बताया। लेकिन इसी के साथ साथ अब न्यूक्लियर वेपन्स तक बात जा चुकी है। पिछले कुछ समय से आप लोग भारत के अंदर pakistan के न्यूक्लियर वेपन्स का जिक्र सुन रहे होंगे। किसी व्यक्ति ने यह कह दिया था कि pakistan का भी सम्मान करना चाहिए क्योंकि वो भी दुनिया के गिने चुने न्यूक्लियर पावर में से एक है। अब उसको काउंटर करने के लिए भारत की तरफ से अलग-अलग जवाब दिए गए, खासकर अगर बात की जाए भारत के एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा, जिसमें मोर्चा प्राइम मिनिस्टर मोदी ने खुद संभाला और प्राइम मिनिस्टर मोदी ने उसके बाद ये बयान दिया।
कहते हैं कि pakistan ने चूड़ियां नहीं पहनी है, अरे भाई पहना देंगे।
अब सिमिलर से कुछ बयान बाकी के बड़े ऑफिशियल्स की तरफ से भी दिया गया, जिसमें राजनाथ सिंह जी हैं, इसके अलावा डॉक्टर जयशंकर है। तो इस तरह के बयानों से pakistan के अंदर काफी ज्यादा छटपटाहट मचने लगी। तो इसका नतीजा देखने के लिए ये मिला कि pakistan ने रातों रात अपनी no first use policy को तोड़ दिया है। जी हाँ, और इसको लेकर प्रॉपर अनाउंस भी किया गया। जैसे भारत के अंदर न्यूक्लियर वेपन्स वगैरह का कार्यभार संभालने के लिए स्ट्रैटेजिक फोर्स कमांड होती है, ठीक वैसे ही pakistan के अंदर न्यूक्लियर वेपन्स की पूरी बागडोर संभालने के लिए एक अलग से संस्था तैयार की गई है, जिसे नेशनल कमांड अथॉरिटी कहा जाता है। ये pakistan के सारे न्यूक्लियर वेपन्स की देखरेख, उनका संचालन वगैरह करती है। तो इसी अथॉरिटी का जो सलाहकार है लेफ्टिनेंट जनरल, जो कि रिटायर हो चुका है, खालिद अहमद किदवई, इसकी तरफ से भारत को सीधे-सीधे धमकी देते हुए ये कहा है, pakistan के परमाणु बमों को लेकर कोई नो फर्स्ट यूज की पॉलिसी नहीं है। आगे उसने कहा कि pakistan के न्यूक्लियर वेपन्स पूरी तरह से तैयार हैं और कुल मिलाकर भारत को न्यूक्लियर हमले की एक धमकी दी है। अब नो फर्स्ट यूज की पॉलिसी की बात की जाए तो ये इसलिए बनाई जाती है ताकि किसी भी तरह का कोई कॉन्फ्लिक्ट बड़ा रूप ना ले ले। यानी मान लीजिए कि दो न्यूक्लियर स्टेट्स के बीच में युद्ध हो रहा हो या किसी बात को लेकर टेंशन जनरेट हो गई हो, तो कॉन्फ्लिक्ट में पड़े दोनों ही देश इस बात को कंसीडर करें कि ठीक है, दोनों ही देशों के पास नो फर्स्ट यूज की पॉलिसी है, यानी ऐसी नीति बनाकर रखी है कि जब तक हमारे ऊपर कोई न्यूक्लियर वेपन से हमला नहीं करेगा तब तक हम लोग भी न्यूक्लियर हमला नहीं करेंगे। तो जब ऐसी पॉलिसी में कोई भी देश बंध जाता है तो ये पॉलिसी सुनिश्चित करती है कि हाँ, ये पहला न्यूक्लियर हमला नहीं करेगी। अब भारत की बात की जाए तो भारत नो फर्स्ट यूज की पॉलिसी के ऊपर अभी भी कायम है और काफी मजबूती से इस पॉलिसी का अनुसरण भी भारत करते आ रहा है। लेकिन भारत के अंदर हमेशा ही एक मांग उठी है और वो मांग चाइना और pakistan की करतूतों को लेकर उठती आई है।
कि देखिए, ये दोनों देशों का कोई भरोसा नहीं। ऐसी परिस्थिति में अगर नो फर्स्ट यूज की पॉलिसी को हम लोग मजबूती से फॉलो करते रहेंगे तो ये दोनों देश निश्चिंत रहेंगे और भारत के खिलाफ लगातार साजिशें करते रहेंगे। लेकिन अगर भारत भी इस तरह की पॉलिसीज को तोड़ देता है और किसी तरह की कोई नई पॉलिसी बनाता है, तब भारत के ये दोनों दुश्मन काफी हद तक कंट्रोल में रह सकते हैं। हालांकि इसको लेकर एक बार हमारे पूर्व रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर साहब ने भी हिंट दे ही दी थी कि भारत रास्ता नहीं देखेगा कि कब दुश्मन हमारे ऊपर न्यूक्लियर अटैक करे और फिर उसके बाद हम लोग जवाबी हमला करें। इसके साथ साथ प्राइम मिनिस्टर मोदी द्वारा भी एक बार कहा गया था कि हमारी जो नीति है ये बाकी दुनिया के अलावा चाइना और pakistan के संदर्भ में कुछ हटकर होनी चाहिए। तो बताया जा रहा है कि pakistan की इस नई धमकी का इम्पैक्ट अब भारत के ऊपर पड़ सकता है और अगर ऐसा होता है तो भारत भी अपनी न्यूक्लियर पॉलिसी में स्पेशली चाइना और pakistan को लेकर कुछ चेंजेस ला सकता है। मैं इस पूरे मुद्दे पर आपका ओपिनियन जानना चाहूंगा। क्या भारत ने अपनी no first use policy को चाइना और pakistan के लिए किसी विशेष परिस्थिति को ध्यान में रखकर चेंज करनी चाहिए या फिर नहीं? नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा।